हाय गाइस, आज हम लोग बनाने जा रहे हैं hare chane ki sabji। सर्दियों के मौसम में हरा चना काफ़ी मार्केट में अवेलेबल होता है, तो सब्जी बनाना तो बनता है। चलिए आज मैं आप लोगों को एकदम गाढ़ी ग्रेवी वाली सब्जी बताने वाली हूँ, तो आप लोग पूरा वीडियो ध्यान से ज़रूर देखिएगा, तभी आपको पता चलेगा मैंने कौन-कौन सी चीज़ यूज़ किया है और कैसे यूज़ किया है। ओके, तो इस सब्जी को बनाने के लिए सबसे पहले कोई भी बर्तन गर्म होने के लिए रख देंगे। उसके बाद हम यहाँ पर लेंगे एक चम्मच सरसों का तेल। आप किसी भी कुकिंग ऑयल में इस सब्जी को बना सकते हैं। ऑयल गर्म होने के बाद आधा चम्मच जीरा ऐड करेंगे। क्रैश होने तक पकाइए। साथ में हम लोग ऐड करेंगे दो तेज़पत्ता। इसी के साथ जो है इसमें हम लोग ऐड कर देंगे थोड़ा सा बारीक चॉप की हुई प्याज। तो मैंने यहाँ पर एक मीडियम साइज़ की प्याज को बारीक चॉप करके यूज़ किया है, कम ज़्यादा किया जा सकता है। साथ में दो हरी मिर्ची ऐड करेंगे बड़े-बड़े टुकड़े में चॉप करके। सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे और कुछ सेकंड तक पकाएंगे हम लोग। उसके बाद ऐड करेंगे आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। इसी के साथ जो है सभी चीज़ों को फिर से मिक्स करिए और पकाइए। तो लगभग अब हमें यहाँ पर दो तीन मिनट तक पकाना है, जब तक कि प्याज लाइट ब्राउन कलर की ना आ जाए, अच्छी तरह से पक ना जाए। उसके बाद हम ऐड करेंगे यहाँ पर टमाटर का पेस्ट। तो मैंने यहाँ पर तीन टमाटर को ग्राइंड करके पेस्ट बनाया हुआ है। पेस्ट ऐड करने से आपकी सब्जी काफ़ी ज़्यादा गाढ़ी हो जाती है, यानी उसकी ग्रेवी जो है वो गाढ़ी हो जाती है। अच्छी तरह से मिक्स कर दीजिए और कैप लगा करके चार से पाँच minute medium to low flame पे पकने के लिए छोड़ देंगे। बीच में एक दो बार चेक किया जा सकता है कि जल तो नहीं रहा है। तो ये बढ़िया से पक करके तैयार हो चुका है हमारा टमाटर का पेस्ट। ऑयल काफ़ी अलग-अलग सा दिख रहा है। तो इसमें हम लोग ऐड करेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर। इसी के साथ इसमें एक चम्मच छोला मसाला ऐड करेंगे। बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है छोला मसाला डालने से, तो आप ज़रूर ऐड करिएगा। साथ में एक चम्मच धनिया पाउडर ऐड करेंगे। इसी के साथ एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर ऐड करेंगे। आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, जितना स्पाइसी बनाना चाह रहे हैं उस हिसाब से। ओके, इसी के साथ यहाँ पर कलर के लिए हम लोग ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। बिल्कुल ऑप्शनल है, सिर्फ कलर के लिए यूज़ किया है मैंने। बाकी मसाला हम बाद में यूज़ करेंगे। इतने मसाले को हम लोग मिक्स करेंगे, कुछ देर तक पकाएंगे, फिर हम लोग इसमें ऐड कर देंगे चना। तो ये जो है ना, मैंने हरा चना कच्चा लिया हुआ है, ये बॉयल किया हुआ नहीं है। ओके, क्योंकि ये सॉफ्ट है तो हमें इसे अलग से बॉयल करने की ज़रूरत नहीं है। अगर चना बहुत ज़्यादा हार्ड हो तो आप अलग से भी बॉयल कर सकते हो। सभी चीज़ को पहले हम लोग अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे ताकि हमारा जो हरा चना है ना मसाले के साथ बढ़िया से मिक्स हो जाए। उसके बाद जो है ना यहाँ पर हम ऐड कर देते हैं एक से डेढ़ चम्मच नमक। नमक कम ज़्यादा किया जा सकता है अपने स्वाद के अनुसार। नमक को भी बढ़िया से कर दीजिए मिक्स। आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ में जो है इस youtube channel को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन प्रेस करेंगे ताकि ऐसी recipe आप लोगों को मिलती रहे। सभी चीज़ मिक्स करने के बाद मैंने कैप लगा करके दो से तीन मिनट पकने के लिए छोड़ा है।
और उसके बाद आप देखोगे कि काफ़ी ऑयल अलग-अलग सा दिखने लगा है, यानी हमारे जो है ना सारा मसाला और चना बढ़िया से तैयार हो चुका है। मसाला जितने अच्छे से आप पकाते हो ना उतना बढ़िया टेस्ट आता है। ओके, तो एक बार फिर से मैंने मिक्स कर दिया है और फिर हम लोग इसमें ऐड कर देंगे दूध की मलाई। अपने घर में जो दूध आता है ना उसी की मलाई को मैंने मिक्स कर लिया है अच्छी तरह से। ऐड करने के बाद डाल देंगे हम लोग यहाँ पर एक से डेढ़ कप पानी। पानी आपको जितना ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से ऐड करेंगे और थोड़ा सा जो है ना हम पानी एक्स्ट्रा डाल रहे हैं ताकि हमें चना को बॉईल करने में भी थोड़ा सा टाइम लगेगा। दूध की मलाई डाल देने से ना आपकी ग्रेवी का कलर बहुत प्यारा आ जाता है, मैंने इसलिए यूज़ किया है। फ्लेवर में भी थोड़ा सा बदलाव हो जाता है। साथ में हरा धनिया बारीक चॉप किया हुआ ऐड करेंगे और उसके बाद जो है ना हमें मिक्स नहीं करना है, कैप लगा करके पकने के लिए छोड़ देंगे। आठ से दस मिनट बाद आप देखेंगे कि आपकी सब्जी का जो है ना बहुत ही प्यारा सा कलर आ चुका है और जो है ना आपको जितना ग्रेवी चाहिए उतना ग्रेवी आप रखेंगे सब्जी में। एक बार सब्जी को अच्छी तरह से मिक्स कर दीजिए, फ्लेम ऑफ कर दीजिए और ऐड कर देंगे खट्टा फ्लेवर के लिए एक चम्मच अमचूर पाउडर। इसी के साथ इसमें हम लोग आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे, बहुत ही बढ़िया सी खुशबू आ जाती है। ओके, सभी चीज़ों को मिक्स कर दीजिए। पाँच मिनट ढक करके सेट होने के लिए रख देंगे और उसके बाद जो है फिर हम लोग सर्व करेंगे। रोटी, पूड़ी, पराठा, चावल किसी के भी साथ आप इस सब्जी को सर्व कर सकते हो, सभी के साथ बहुत टेस्टी लगती है। तो आप लोग अपने घर पे एक बार बना करके ट्राई ज़रूर करिएगा। आज की recipe कैसी लगी मुझे कमेंट करके कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मिलते हैं एक नई recipe में। Bye guys.